नमस्कार दोस्तों ती कार ड्राइव चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में अपने सेगमेंट की हाल ही में लॉन्च हुई गाड़ी HONDA CITY और HYUNDAI VERNA को कंपेयर करने वाले हैं। काफ़ी समय से दोनों गाड़ियों के बीच बहुत तगड़ा कंपटीशन चल रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले डिजाइन के बारे में बात करते हैं। तो HONDA CITY में first in segment full LED headlamps with nine inline LED lamps with LED DRLs and turn indicators और नीचे एलईडी फॉग लैम्प्स दिए गए हैं। वहीं HYUNDAI VERNA में भी आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलती है, पर HONDA CITY की हेडलाइट्स ज़्यादा प्रीमियम लगती है और नीचे प्रोजेक्टर हेलागोन फॉग लैम्प्स दिए गए हैं। HONDA CITY की फ्रंट प्रोफाइल होंडा की बड़ी गाड़ियां सिविक और अकॉर्ड से इंस्पायर है। ओवरऑल HONDA CITY की फ्रंट प्रोफाइल सोबर और प्रीमियम लगती है। हम HYUNDAI VERNA की फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो इसमें बड़ी ब्लैक कास्केटिंग ग्रिल दी गई है। VERNA की फ्रंट प्रोफाइल ज़्यादा स्पोर्टी दिखती है CITY के मुकाबले। साइड प्रोफाइल की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में आपको 16 इंच के dual tone diamond cut alloy wheels मिलते हैं। और रियर प्रोफाइल की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में आपको एलईडी टेल लाइट्स मिलती है। CITY की टेल लाइट्स को एकदम नया लुक दिया गया है और इसमें ब्लैक एलिमेंट का भी इस्तेमाल किया गया है। वहीं VERNA की टेल लाइट्स थोड़ी सिंपल दिखती है CITY के मुकाबले। बूट स्पेस की बात करें तो HONDA CITY में आपको 506 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, जबकि VERNA में सिर्फ 480 लीटर्स का ही मिल पाता है। इंटीरियर की बात करते हैं तो CITY में आपको हाफ डिजिटल और हाफ एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। डिजिटल पार्ट में आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि जी मीटर, ड्राइवर इंफॉर्मेशन, और आप इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं। वहीं पर VERNA में फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। इनके अलावा आपको दोनों ही गाड़ी में 8 इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलती है। दोनों ही गाड़ी में dual tone black and beige colour का इंटीरियर मिलता है। हालांकि VERNA के टर्बो इंजन ऑप्शन के साथ ऑल ब्लैक इंटीरियर मिलता है। चलिए अब दोनों ही गाड़ी के डायमेंशंस के बारे में बात करते हैं। तो CITY की लेंथ है 4549 mm, जो कि VERNA की लेंथ triple four zero M M से one zero nine M M ज़्यादा है। इसी तरह से HONDA CITY की विड्थ one seven four eight M M है, जबकि VERNA की width one seven two nine M M है, जो कि नाइनटीन एम एम ज़्यादा है VERNA की विड्थ से। CITY की हाइट है one four eight nine M M, जो कि 14 एम एम ज़्यादा है VERNA की हाइट 1475 mm से। लेकिन दोनों ही गाड़ियों का व्हील बेस 2600 mm ही है। तो इस डायमेंशंस के ऊपर से हमें पता चलता है कि HONDA CITY लेंथ, विड्थ और हाइट हर मामले में HONDA CITY VERNA से बड़ी है।
वैसे भी इस तरह की सीडांस में जो गाड़ी ज़्यादा लंबी होती है, वो ज़्यादा प्रीमियम लगती है। दोनों ही गाड़ियों में ग्राउंड क्लियरेंस 165 mm की मिलती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोनों ही गाड़ी में आपको स्टैंडर्ड सेफ्टी के नाम पर ABS, dual airbags, electronic brake distribution, seat belt reminder और आइसोफिक्स चाइल्ड सीट जैसे स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। इनके अलावा इमरजेंसी स्टॉप सिग्नल ही एक ऐसा सेफ्टी फीचर है जो HYUNDAI VERNA में स्टैंडर्ड मिलता है और सिटी में बिल्कुल मिलता ही नहीं। HYUNDAI VERNA के टॉप वेरिएंट में आपको six airbags, vehicle stability management, hill start assist और इलेक्ट्रिक स्टेबिलिटी कंट्रोल जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं, जबकि सिटी के टॉप वेरिएंट में आपको six airbags, hill start assist, vehicle stability control with agile handling assist और first in segment lane watch camera जैसे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। फीचर्स की बात करते हैं तो चलिए सबसे पहले उन फीचर्स के बारे में बात करते हैं जो सिटी में मिलते हैं लेकिन VERNA में नहीं मिल पाते हैं। तो full LED headlamps with nine inline LED lamps with DRLs and turn indicators. City में एलईडी फॉग लैम्प्स मिलते हैं, जबकि VERNA में आपको प्रोजेक्टर फॉग लैम्प्स मिलते हैं। इनके अलावा HONDA CITY के हाफ डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में सात इंच की डिजिटल स्क्रीन मिलती है, जबकि VERNA में 4.2 इंच की मिलती है। सिटी में आपको कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी मिलती है। सिटी में इस टेक्नोलॉजी के साथ एलेक्सा ऐप मिलती है, जिसकी मदद से आप कई सारी चीज़ें क्लियरली बोल कर के कर सकते हैं, जबकि HYUNDAI VERNA में मिल रही ब्लू लिंक कनेक्टेड टेक्नोलॉजी में ऐसा फीचर नहीं मिल पाता। चलिए अब उन फीचर्स के बारे में बात करते हैं जो VERNA में मिलते हैं लेकिन सिटी में नहीं मिल पाते। जैसे कि VERNA में आपको four disc brakes, front parking sensors, dual tip exhaust, front में ventilated seats, eco coating technology, wireless smartphone charger और ड्राइवर रियर व्यू मॉनिटर जैसे फीचर्स VERNA में ज़्यादा मिलते हैं। में मिलने वाले इंजन ऑप्शंस की बात करें तो सिटी में दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं, एक पेट्रोल और एक डीजल, जबकि VERNA में दो पेट्रोल और एक डीजल इंजन मिलता है। चलिए सबसे पहले पेट्रोल इंजन की बात करते हैं तो सिटी में आपको 1.5 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन मिलता है, जो कि अपने सेगमेंट की सभी गाड़ियों के कंपैरिजन में सबसे पावरफुल है। ये इंजन 121 bhp की पावर जनरेट करता है और 145 Nm का टॉर्क। इस इंजन के साथ सिक्स स्पीड मैनुअल और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है। VERNA में मिलने वाले पेट्रोल इंजन की बात करें तो इसमें पहले 1.5 लीटर इंजन की बात करते हैं, वो है 1.5 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन जो 113 bhp का पावर और 144 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। इस इंजन के साथ मैनुअल और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है।
VERNA में मिलने वाले दूसरे पेट्रोल इंजन की बात करते हैं तो वो है one litre turbocharge petrol engine, जो 120 bhp का पावर और 172 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। इस इंजन के साथ सिर्फ ड्यूल क्लच ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन मिलता है। देखा जाए तो HONDA CITY का ये अकेला 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन VERNA के दोनों पेट्रोल इंजन को तगड़ा कंपटीशन देता है। चलिए अब डीजल इंजन के बारे में बात करते हैं तो पूरी सेगमेंट में ये दो गाड़ियां ही ऐसी है जो पेट्रोल इंजन के साथ साथ डीजल इंजन भी दे रही है। VERNA सेगमेंट की बाकी गाड़ियों में सिर्फ पेट्रोल इंजन ही मिलता है। HONDA CITY में आपको 1.5 litre four cylinder turbocharge diesel engine मिलता है जो 100 bhp की पावर जनरेट करता है और 200 Nm का टॉर्क। इस इंजन के साथ सिर्फ सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलता है। VERNA के डीजल इंजन के कंपेयर करते हैं तो VERNA में 1.5 लीटर डीजल इंजन मिलता है जो 115 bhp का पावर और 250 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। VERNA में मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन का ऑप्शन भी मिलता है। तो जैसा कि आपने देखा, HONDA CITY का एक ही पेट्रोल इंजन VERNA के दोनों पेट्रोल इंजन को तगड़ा कंपटीशन देता है। हालांकि डीजल इंजन VERNA से कम पावरफुल है और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी नहीं मिलता। अगर किसी को इस सेगमेंट की डीजल ऑटोमेटिक गाड़ी लेनी है तो वो सिर्फ HYUNDAI VERNA ही है, बाकी कोई भी गाड़ी में नहीं मिलता। वारंटी ऑफर की बात करते हैं तो VERNA में आपको तीन तरह के वारंटी ऑफर्स मिलते हैं, जिनमें से कोई एक आप चूज कर सकते हैं। VERNA में आपको तीन साल से लेकर पाँच साल तक का वारंटी ऑफर मिलता है, जबकि HONDA CITY में आपको सिर्फ एक ही वारंटी ऑफर मिलता है जो कि तीन साल तक या फिर अनलिमिटेड किलोमीटर्स तक है। चलिए अब आखिर में प्राइजेस के बारे में बात करते हैं तो HONDA CITY की प्रीवियस जनरेशन 30 से चालीस हजार महंगी आती थी VERNA से, लेकिन अब 80 से नब्बे हजार तक महंगी हो सकती है। HONDA CITY की estimated ex showroom price rupees ten point five lakh से शुरू होकर फिफ्टीन पॉइंट फाइव लाख तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। वहीं VERNA की प्राइस एक्स शोरूम न्यू दिल्ली के हिसाब से रुपीस नाइन पॉइंट थ्री लाख से शुरू होकर फिफ्टीन पॉइंट टेन लाख रुपीस तक मिल जाती है। चलिए अब आखिर में बात करते हैं कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। तो अगर आपको एक लंबी, ज़्यादा स्पेशियस और पेट्रोल गाड़ी लेनी है तो आपको HONDA CITY लेनी चाहिए, और अगर आपको एक स्पोर्टी और डीजल ऑटोमेटिक गाड़ी लेनी है तो आप HYUNDAI VERNA ले सकते हैं। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आपका दिन शुभ रहे।